Hello friends, welcome back to pretty corner. और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा।
और आज इस वीडियो में हम लोग करेंगे आंवला एकादशी की पूजा। मैं आपको संपूर्ण पूजा विधि बता दूंगी और इससे पहले मैंने क्या-क्या सामग्री लगेगी उसके ऊपर पूरी डिटेल में वीडियो बना रखी है, आप जाके चेक कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो चलिए पूजा शुरू कर लेते हैं। क्योंकि आंवला ग्यारस है तो आंवला के वृक्ष की पूजा हम ज़रूर करेंगे। या तो आप वृक्ष के नीचे बैठकर कीजिएगा, नहीं तो नर्सरी आदि से इस तरह से आप घर पे भी गमला मंगा सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गंगा जल छिड़क के इसे शुद्ध कर लिया है। और उसके बाद अगर आपके पास चंदन मिल जाए तो चंदन और हल्दी दोनों के टीके लगा लीजिएगा, नहीं तो खाली हल्दी के भी आप लगा सकते हैं। पाँच, सात, नौ, ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ कितने भी आप इधर टिक्की लगा सकते हैं। और उसके बाद आप इस पर सतिया बना दीजिएगा इस तरह से, क्योंकि किसी भी पूजा आदि में हमें सतिया ज़रूर बनाना चाहिए। ये रिद्धि सिद्धि धन लाभ को दर्शाता है और बरकत देता है। और अब ये देखिए यहाँ पे मैंने एक चौकी लगा ली है, इसके ऊपर मैंने पीले रंग का वस्त्र बिछा लिया है आसन भगवान जी के लिए, और मैंने विष्णु भगवान की प्रतिमा यहाँ रख ली है। और साथ ही साथ मैंने यहाँ गणेश भगवान भी रख लिए हैं, और ये जो सुपारी या मिट्टी से हम गणेश जी बनाते हैं वो भी रख लिए हैं, बहुत अच्छे होते हैं ये भी पूजा में। इसके बाद ये देखिए मैं सबसे पहले गणेश जी की पूजा कर रही हूँ और उन्हें मैं यहाँ पे तिलक लगा रही हूँ रोली से दोनों को। और फिर ये मैंने इनको पुष्प अर्पित कर दिए हैं। गणेश भगवान की सबसे पहले पूजा करनी चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे ये मैं इन्हें कलावे से जनेऊ अर्पित कर रही हूँ, वस्त्र रूपी जनेऊ हम इन्हें अर्पित कर देंगे इस प्रकार से। आपके पास अगर कच्चा सूत हो तो आप उससे भी अर्पित कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आज कलावा लिया है। और भगवान गणेश जी की मन में आराधना करते हुए आप अपनी पूजा को इस तरह से शुरू कीजिएगा। और यहाँ अब ये मैंने एक कलश ले लिया है जिसमें मैंने पानी डाल लिया है और अब इसमें थोड़ा सा मैं गंगा जल डालूंगी। इसमें मैंने एक सुपारी भी डाली है और एक सिक्का भी डाला है चांदी का। आप चाहें तो नॉर्मल सिक्का भी डाल सकते हैं। लक्ष्मी माता का स्वरूप हम सिक्का डालेंगे और भगवान विष्णु के स्वरूप के नाम के हम यहाँ पे सुपारी डालते हैं। और ये देखिए पत्तों पे मैंने पीले और लाल दोनों रंग से टीके कर लिए हैं, माँ लक्ष्मी के नाम का भी और विष्णु भगवान के नाम का भी। और इसे आपको आपके सीधे हाथ की तरफ ही रखना है। और अब मैं इसके ऊपर ये जोत रख दूंगी। देसी घी का ही दिया जलाएं आप भगवान की पूजा में। और ये देखिए इस तरह से मैं ये अपना दिया जोड़ लूँगी। आपको पता ही होगा कि दिया साक्षी होता है हमारी पूजा का। जब भी आप कोई पूजा शुरू करते हैं और दिया जोड़ देते हैं तो वो जो दिया है वो साक्षी बन जाता है हमारी पूजा का। और अब हम भगवान विष्णु को तिलक कर देंगे हल्दी से और लक्ष्मी माता को तिलक करेंगे हम रोली से। भगवान विष्णु को कभी भी रोली से तिलक नहीं किया जाता। अब हम यहाँ पे भगवान विष्णु को पीले रंग के फूल चढ़ा देंगे। हमेशा भगवान विष्णु को पीले रंग के ही फूल अर्पण करने चाहिए, उन्हें बहुत ही प्रिय होते हैं पीले रंग के फूल। और अब हम माँ लक्ष्मी को लाल रंग के फूल चढ़ा देंगे। माँ लक्ष्मी को हमेशा लाल रंग के फूल चढ़ाने चाहिए।
तो ये देखिए, मैं कुछ लाल रंग के और कुछ गुलाब के फूल हैं जो माँ लक्ष्मी के लिए चढ़ा रही हूँ यहाँ पे। और अब हम भगवान विष्णु को भी कलावा जो है अर्पण करेंगे। ये दो तरह से काम करेगा, एक तो ये माला के रूप में भी काम करेगा और दूसरा ये वस्त्र के रूप में भी काम करेगा। तो इस तरह से आप माला बना के कलावे की भगवान के ऊपर इस तरह से अर्पण कीजिएगा। और जितनी भी यहाँ प्रतिमाएं हैं सबको हमें यहाँ पे कलावा जो है चढ़ाना चाहिए। और ये हमारा जो होता है जनेऊ का या वस्त्र का काम करता है, वस्त्र अर्पण कर देंगे इस तरह से हम सभी भगवानों को। और जोत आप या तो पाँच लगाएं, सात लगाएं या फिर दो लगाएं। ये देखिए, मैं अब आंवले में फूल चढ़ा रही हूँ और मैंने यहाँ पे दो जोत रखी हैं, एक कलश के ऊपर और एक भगवान की पूजा आरती करूँगी और इसी को बाद में मैं आंवला के वृक्ष में भी रख दूँगी। और अगर मैं आंवला के वृक्ष के लिए अलग से जोत दूंगी तो तीन जोत हो जाएंगी, जो कि अच्छी नहीं होती हैं। तो इस तरह से मैंने जोत जला ली है और ये चरणाव्रत है। और अब मैं धूप ले लूँगी। ये देखिए, ये मैं जो धूप ले रही हूँ एक शुद्ध गाय के गोबर से बनी हुई धूप है, जिसमें गूगल, लोभान और भी पूजा की सामग्री हैं जो जलाने से एक छोटे से हवन का काम करती है। और इस तरह की धूप आपको बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाएगी। इस तरह की ही धूप आपको यूज़ करनी चाहिए, बहुत अच्छी होती है, शुद्ध होती है वातावरण के लिए भी और घर में भी सुख समृद्धि लाती है, क्योंकि इसमें पूजा से रिलेटेड सारी ही सामग्री मिली होती है। और ये मैं अपने जो है आंवला के वृक्ष में रख दूँगी। और ये देखिए, ये आंवला है, क्योंकि आंवला नवमी है तो हमें आंवला ज़रूर चाहिए पूजा के लिए। तो अब एक एक आंवला हम सभी भगवानों को इस तरह से अर्पित कर देंगे। साथ ही साथ आंवला हमें आंवला के पेड़ में भी चढ़ाना है इस तरह से। और ये मैंने यहाँ पे कुछ फल ले लिए हैं। फल में आप केला या फिर कोई भी पीला फल ज़रूर ले भगवान विष्णु की पूजा के समय में। केला सबसे उचित है और आसानी से मिल भी जाता है। और ये देखिए, मैंने चौलाई के लड्डू चढ़ा दिए हैं ताकि इसी को बाद में पूजा के प्रसाद के रूप में सब लोग खा भी सकें, व्रत जिन्होंने व्रत रखा है वे भी खा सकें। और अब हम इसी तरह से आंवला के वृक्ष में भी सब चीज़ें चढ़ा देंगे। ये मैंने यहाँ तिल लिए हैं क्योंकि एकादशी के व्रत में चावल नहीं चढ़ाए जाते हैं, तो हम भगवान विष्णु को भोग भी लगाएंगे, साथ ही साथ थोड़े से तिल उनको अर्पण भी करेंगे। और जो हम कथा सुनेंगे उसके लिए भी आज हम हाथ में तिल ही लेंगे, तिल लेकर ही ये कथा सुननी चाहिए। अब हम धूप दीप दिखा के भगवान की जो है आरती उतार लेंगे। आंवला के वृक्ष की भी धूप दीप दिखा के हमें पूजा कर लेनी है। और अब हम यहाँ पे परिक्रमा करेंगे। आप 108 परिक्रमा कीजिएगा और अगर आप 108 नहीं कर सकते तो आप 8 भी कर सकते हैं। और आप या तो आंवला ही ले लीजिएगा 108, नहीं तो बादाम, किशमिश या टॉफ़ी कोई भी चीज़ ले सकते हैं जिससे गिनती आसान रहे। और इस तरह से हम इन्हें सबको रख भगवान के आगे अर्पण कर देंगे, क्योंकि इस वाली एकादशी को रंग भरी एकादशी भी कहा जाता है और इसी दिन भगवान विष्णु के साथ होली भी खेली जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं थोड़ा सा गुलाल भगवान विष्णु को अर्पण करूँगी, माँ लक्ष्मी को अर्पण करूँगी, गणेश जी को और सभी भगवानों को इस तरह से हम गुलाल लगाएंगे और अपनी होली की शुरुआत करेंगे।
तो इस प्रकार से जो है हमने आंवला एकादशी की पूजा कर ली है। तो मैंने आपको पूरी विधि बता दी है किस तरह से पूजा करनी चाहिए, क्या-क्या आप अर्पण कर सकते हैं। बहुत ही सरल तरीका है। आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताइएगा। और आंवला एकादशी की कथा भी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी और सारी एकादशी की कथा भी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी। अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो बोलिए जय श्री हरि।